प्यारे बच्चों नवस्कार जैसा कि आप सभी लोग जानते हो नाउन की क्लास एक हमारी हो चुकी है आप लोगों ने उस क्लास को पढ़ा होगा आसा करता हूँ कि आप सभी लोगों को क्लास अच्छी लगी होगी आज हमारी नाउन की second class है आज हम लोग second class को complete करेंगे नाउन में हमने आपको countable noun के parts बता दिये थे आज हम आपको बताएंगे कि uncountable noun के बारे में ठीक है तो चलिए जालते हैं uncountable nouns के बारे में जानते हैं ठीक है तो इसका noun का मैंने दो types बताए थे countable noun और uncountable noun तो countable noun आपका over हो चुका है अब हम लोग uncountable noun की बात करेंगे ठीक है तो दूश्रा आपका जो है ये uncountable noun है ठीक है uncountable noun इसके बारे में हम ये कहेंगे there are two types of of uncountable noun uncountable noun हमारे कितने प्रकार के है दो प्रकार के है uncountable noun हमारे कितने प्रकार के है दो प्रकार के है कौन कौन से है देखो number एक है आपका number एक है आपका abstract noun abstract noun ठीक है दूशरा है हमारा material noun material noun ठीक है ये uncountable noun दो प्रकार के होते हैं abstract noun और material noun ठीक है तो बात करेंगे हम किसके बारे में abstract noun के बारे में बात करेंगे कि आखिर abstract noun क्या होता है ठीक है तो abstract noun के बारे में हम लोग पहले बात कर लेंगे इसे हिंदी में ये दि देखा जाए तो इसे भाव आचक संग्या कहते हैं क्या कहते हैं भाव आचक संग्या ठीक है भाव आचक संग्या के नाम से हम जानते हैं अबस्टेक नाउन का मतलब ऐसा नाउन जिसको नाम छू सकते हैं जिसको नाम देख सकते हैं जिसको केवल और केवल हम फील कर सकते हैं हम महसूस कर सकते हैं तो ऐसे नाउन जिनको न देखा जा सकता है जिनको न छूआ जा सकता है केवल और केवल जिनको मैसूस किया जा सकता है वही हमारे होते हैं कौन से नाउन वो हमारे अबस्टेक नाउन होते हैं कौन से अबस्टेक नाउन चलिए आईए जानते हैं कौन कौन से हो सकते हैं जैसे हमने कहा देखो बेटा जैसे हमने कहा लब हमने कहा हैटरेड हैटरेड ठीक है लब प्रेम के लिए आता है घरणा के लिए आता है एंजिटी एंजिटी सिंसेर्टी सिंसेर्टी हैपिनेस हंगर Anger Anger Yes Bravery Bravery Cowardice Intrepidity यह सभी आपके जो है, यह सभी आपके कौन से नाउन है, यह सभी आपके अबस्टेक नाउन है, कौन से नाउन है, यह आपके सभी अबस्टेक नाउन है, क्योंकि आप इनको यह जो मैंने नाउन्स लिखे हैं, ना तो आप इन्हें टच कर सकते हैं, ना ही आप इन्हें टच क आपने कहा सर ओनस्टी लव किसी के प्रेम को फिल किया जाता है घ्रणा एंजाइटी चिंता को भी महसूस किया जाता है सिंसियर्टी सिंसियर्टी वफादारी को भी महसूस किया जाता है हैपीनेस प्रसन्नता को भी महसूस करते हैं हंगर, भूंग को भी हम फील करते हैं, एंगर, एंगर को भी महसूस किया जाता है, क्रोध को, ब्रेवरी, बहादुरी जो वर्ड है, बुला वो बहुत बहादुर है, तो बहादुर तो भी शिशड हो जाता है, बहादुरी, बहादुरी को भी हम क्या फील करते हैं, कावर्ड को हम केवल और केवल फील करते हैं मैसूस करते हैं इन्हें ना तो हम टच कर सकते हैं इस तरह से नहीं हम इन्हें टच कर सकते हैं क्या आप किसी हैपिनेस को टच कर सकते हो एंजाइटी को टच कर सकते हो है नहीं आप ब्रैवरी को टच कर सकते हो इन्हें आप टच नहीं कर सकत इन्हें केवल और केवल आप फील कर सकते हैं इसलिए सभी आपके कैसे नाउन है सभी आपके अबस्टेक नाउन है कौन से नाउन है सभी आपके अबस्टेक नाउन है और अबस्टेक नाउन के बारे में ये कहा जाता है देखो अबस्टेक नाउन के बारे में क्या कहा जाता है अबस्टेक नाउन को अबस्टेक नाउन को कभी प्लूरल नहीं बनाते हैं ये ऐसा नहीं करना अबस्टेक नाउन को कभी प्लूरल नहीं बनाया जा सकता है अबस्टेक नाउन जो होते हैं क्योंकि अनकाउंटेबिल नाउन है जो अनकाउंटेबिल नाउन होते हैं वो हमेशा singular होते हैं तो abstract noun, uncountable noun के अंतर गताते हैं इसलिए ही हमेशा singular रहेंगे इनको ऐसा नहीं करेंगे कि आप इन्हें S.A.E.S. लगाकर आप plural बनाने का प्रयास करने लगें यदि आप plural बनाने का प्रयास करेंगे आपका answer क्या गलत हो जाएगा आपको plural बनाने का प्रयास नहीं करना ये बात ध्यान रखनी है ठीक है नहीं तो आप लब का लब्स करने लगें हैडरिट्स, एंजाइटीज और सिंसियर्टीज और हैपिनेस कावर्डिस, ब्रेवरीज, इंट्रेपिडिटीज और एंगर्स और हंगर्स आप करने लगें ऐसा आप करेंगे तो आपका answer कैसा हो जाएगा गलत हो जाएगा इनको आप plural बनाने का प्रयास नहीं करेंगे ठीक है अच्छा दूसरा इसके लिए पॉइंट क्या है कि आप abstract देखिये आप abstract noun से पूर्व सिरीगे आर्डिकल का यूस नहीं किया जाता है यूस नहीं किया जाता है ये भी point आप note करिये ये भी आप point note करेंगे कि abstract noun जो होता है उसके साथ आप article का use नहीं करते है abstract noun के साथ न a, न an, न d, कोई भी किसी भी प्रकार का कोई article आप use नहीं कर पाते है abstract noun के साथ हमें article का use नहीं करना चाहिए यदि हम कर देंगे तो हमारा जो question है वो आप का wrong हो जाएगा abstract noun से पूर्व हमें article का use नहीं करना चाहिए तो दो point इनके बारे में जान लीजिए abstract noun जो है उन्हें आप singular से plural नहीं बना सकते और abstract noun से पूर्व कभी आप article का use नहीं करेंगे article का use नहीं किया जाता है ठीक है इनमें यदि हम और चीजें लिखें थोड़ा सा तो इनमें जो हमारी अवस्थाएं होती है उनको भी लिखा जाता है जैसे अवस्था आपका कौन सा जैसे आपका adult होड़ जो व्यस्क होने की अवस्था होती adult होड़ लिख सकते हो child होड लिख सकते हो बचपन की अवस्था ये अवस्थाएं लिखी जा सकती है यूथ लिख सकते हो ठीक है या किसी स्थिती को death और birth को लिख सकते हो जन्म की स्थिती स्थितियां लिखी जा सकती है ये आप लिख सकते हो ये सभी आपके noun जो है वो abstract noun ही होंगे कौन से noun होंगे abstract noun होंगे ठीक है इस तरह से abstract noun होंगे चलिए आगे देखते हैं देखिए अब इरर किस तरह किस से बनेगा हम इस तरह से लिख रहे हैं देखिए हमने लिखा दा दा ओनेस्टीज इस दा बैस्ट पॉल्सी ये लिखा ओनेस्टी इस दा बैस्ट पॉल्सी ठीक है अब आपने देखा मैंने यहां ओनेस्टीज लिखा ओनेस्टीज को मैंने प्लूरल कर दिया ओनेस्टीज तो आप जानते हो अबस्टेक नाउन है अबस्टेक नाउन को कभी भी हम ayes लगा कर plural नहीं बनाते एक तो error यह है और अबस्टेक नाउन से पहले हमने क्या use कर दिया article का भी use कर दिया आप जानते हो अबस्टेक नाउन से पहले article का use नहीं किया जाता तो आप इसको ऐसे ही लिख पाओगे honesty is the best policy आप यह लिख पाओगे honesty is the best policy यह आपका right है और यह आपका wrong है इस तरह से लिखेंगे ठीक है हाँ कभी ऐसा यदि हो जाए यदि कभी ऐसा हो जाए यदि structure इस तरह का आजाए कोई structure आजाए कोई इस तरह का structure आजाए देखो किस तरह का यह बाला noun plus of plus noun यह कभी structure बन जाए तो आप ऐसा कर सकते हो पहले noun से पूर्व आप the article का use कर सकते हो क्योंकि यह आपका structure ऐसा होता है कि इस structure में आप यहां भले ही abstract noun आप यूज करें लेकिन फिर भी आप abstract noun से पहले आप article का use कर सकते हैं तो जहां पर यह structure बन जाएगा noun plus of plus noun का structure बन जाएगा वहां आप abstract noun से पूर्व आप article दा का use कर पाएंगे कोई problem नहीं है लेकिन यह structure नहीं बना है noun plus of plus noun का structure नहीं बना है तो आप किसी भी abstract noun से पूर्व article का use नहीं करेंगे गलत हो जाएगा कभी आपके article का use नहीं करना है तो इसका ये structure बनाते हैं जैसे example में हमने लिखा दा honesty is liked by all ये हमने लिखा the honesty of this boy is liked by all यहाँ structure आप देखिए क्या वही structure बन रहा है ये honesty क्या है noun बीच में ये क्या आ गया of ये this boy क्या है noun structure बना noun plus of plus noun का structure बना तो आप पहले noun से पहले आप क्या use कर सकते हैं आप article का use कर सकते हैं sentence आपका कैसा है बिलकुर right है कैसा है ये आपका एकदम right sentence हो जाएगा कैसा right तो धियान रखिए noun plus of plus noun के structure में first noun से पहले आप the article का use कर सकते हैं कोई भी दिक्कत नहीं है ये ये structure नहीं बनेगा तो आप abstract noun से पहले पूर्व article का use नहीं करेंगे ठीक है ये चीज़ चलिए आगे अब बताते हैं आपको material noun के बारे में बताते हैं किस noun के बारे में material noun के बारे ये आपका दूसरा है material noun material noun ठीक अब बात आती material noun क्या होता है कौन से word material noun होते हैं तो material noun का मतलब है जिन से चीज़ों का रिर्मार किया जाता है जिनसे आप चीजों को बनाते हैं तो जिनसे आप चीजों को बनाते हैं वो सब हमारा material ही तो होता है वो सब हमारा material लाउन होता है जिनसे आप चीजों का निर्माड करते हैं चाहे वो आपका खनिजबादार्त हों और चाहे आपके वो खदबादार्त हों जो खनिव बदार्थ होते हैं वो सभी हमारे material ना उनके अंतर कथ आते हैं किसके material ना उनके अंतर कहते हैं ठीक है YES इसलिए जिनसे चीजों का नियु za महने इसमें हम कह सकते हैं देखो क्या कहें ऑप साझने गला हैं तो क्या बना सकते हैं हम बना सकते हैं जिन से जिन से चीजों का ये थोड़ा सा ज़्यादा अब ठीक है जिन से चीजों का निर्माड किया जाता है निर्माड किया जाता है अबस्टेक णाउन कहते हैं अरे जिन से चीजों का निर्माड करते हैं कौन-कौन से material noun होते हैं हम किन से चीजों का निर्माड करते हैं कुछ तो हम इसमें लिख सकते हैं तीन चीजें सबसे पहले लिखते हैं नमबर एक में लिखते हैं आपका और solid solid चीजें लिखेंगे यह black से कर लेते हैं ठीक है यह black से इसमें हम solid solid liquid liquid जो चीजें हमारी कैसी होगी liquid होगी उनको लिखेंगे liquid या तीसरी जो होती है gas बगेरा जो होती है वो आपकी solid में कौन-कौन सी चीजें आईगी ठोस में जैसे आपने कहा sir iron आपने कहा sir gold silver copper board ठीक है aluminum sorry यह minimum aluminum है ना यह सभी आपके क्या solid है क्या है solid liquid का मतलब होता है तरल जो बहके नहीं चल देते हैं जो चीजें बहके चल देती हैं वो सब liquid में होती हैं जैसे आपने कहा sir milk है ना आपने कहा sir water यह आपने कहा sir oil यह आप लिखोगे oil आपने कहा sir diesel ठीक है आपने कहा sir petrol सभी आप देखरो liquid form है आपने कहा हनी आपने कहा sir water ठीक है यह सभी आप आपने कहा sir curd सभी आपके liquid form है जो liquid form है वो सारे क्या है material होने ठीक है gas में आप कोई भी gas आप लिखोगे आपने का सर सी ओ टू है ना येस आपने का सर एस टू सो फोर है ना आपने का सर ओ टू तो कोई भी आप लिख सकते हो ठीक है तो जो हमारे गैस होते हैं गैसिस होते हैं लिक्विड होते हैं सॉलिड होते हैं वो सभी हमारे मैटेरियल नाउन होते हैं कौन से होते हैं मैटेरिय लाउन होते हैं अब आप जानते हो यह जो मैटेरियल लाउन होते हैं इनको हम क्या करते हैं इनके लिए पॉइंट बनता है कि मैटेरियल लाउन को कभी हम सिंगुलर से प्लूरल नहीं बनाते हैं ऐसा नहीं करते हैं कि हम आइरन का आइरन्स कर दें गोल्ड का गोल्ड कर दें silver का silver's कर दे, copper का copper's, wood का woods कर दे, aluminium का aluminium's कर दे, ऐसा नहीं करते हैं, नहीं हमारे liquid form आले जो होते हैं, जैसे milk है, milks कर दे, water का waters, oil का oils, diesel का diesel, petrols और, है ना, यह honey cuts कर दे, यह नहीं, बिल्कुल नहीं हो सकता है, क्योंकि material noun को कभी plural में नहीं लिखा जाता है, तो पहला point इसमें बनता है, क्या बनेगा, पहला point क्या बनेगा, material noun, noun को plural, form में नहीं लिखा जाता है, फॉर्म में नहीं लिखा जाता है, नहीं लिखा जाता है, ठीक है बेटा, yes, material noun को plural form में नहीं लिखा जाता है, एक बात, दूसरा इसमें point बनाएंगे, material noun, से पूर्व, पूर्व, article, का use नहीं किया जाता है, use नहीं किया जाता है, दूसरा point, ये भी आप point note करिए, ठीक है, material noun से पूर्व, article का भी use नहीं किया जाता है, तो ध्यान रखें, material noun से पूर्व, article भी use नहीं करेंगे, और material noun, को कभी भी, आप S, A, E, S लगा कर, plural बनने का प्रियास नहीं करेंगे, क्योंकि हमेंसा singular ही रहते हैं, क्योंकि ये uncountable noun के भाग है, जो uncountable noun के भाग होते हैं, वो सभी singular होते हैं, ठीक है, जैसे हम एक example आपको लिख रहे हैं, example लिखके बता रहे हैं, इस बात को समझा रहे हैं, ठीक है, जैसे हमने example लिखा, देखे, क्या example लिखा है, हमने कहा, गोल्ड इज आ प्रीशियस मेटल, प्रीशियस मेटल, ठीक है, आ गोल्ड इज आ प्रीशियस मेटल, तो आप कहोगे सर जी, ये तो आपने क्या गलत कर दिया, क्यों गलत कर दिया, क्योंकि गोल्ड जो है, ये आपका material नाउन है, कौन सा नाउन, material नाउन, और material नाउन से पूर्व हमार्टिकल का यूस, नहीं करते, तो ये कुश्यन हमारा कैसा हो गया, रॉंग हो गया, इसको हम ऐसे ही लिख पाएंगे, क्या, गोल्ड इज आ, प्रीशियस मेटल, इस तरह से हम लिख पाएंगे, और ये हमारा सही हो जाएगा, अच्छा, क्या हम इस तरह से लिखने का यदि हम प्रियास करें, ऐसे लिख सकते हैं, गोल्ड इज आ, प्रीशियस मेटल, क्या हम ऐसा लिख सकते हैं, अरे नहीं भाई, गोल्ड जो material नाउन है, और material नाउन को, कभी हम S या इस लगाकर, प्लूरल नहीं बनाते हैं, गलत है, आप वह ऐसे ही लिखेंगे, क्या, गोल्ड इज आ, सही आपका कौन सा होगा, सही यही हो जाएगा, गोल्ड इज आ प्रिशियस मेटल, तो गोल्ड भी नहीं लिख पाएंगे इसको, गोल्ड इज आ प्रिशियस मेटल, ऐसा भी नहीं लिखेंगे, ठीक है, क्या हम ऐसा लिख सकते हैं, देखो, इस तरह से हम लिखने का प्रियास करें, क्या ऐसा लिख सकते हैं, दा गोल्ड, दा गोल्ड, इज आ प्रिशियस मेटल, precious metal क्या हम ऐसा लिख सकते हैं अरे ऐसा भी नहीं लिख सकते क्यों क्योंकि आप material noun से पूर्व material noun से पूर्व article का use नहीं किया जाता है material noun से पूर्व article का use नहीं किया जाता है इसलिए ये भी गलत है तो धियान रखना है नही material noun उनको आप plural में लिख सकते हो और नहीं material लाउंस से पहले आप article का use कर सकते हो किसी भी article का use नहीं कर सकते हो हाँ इसमें बट एक condition होती है उसको आप लोग जान लो कौन सी एक structure होता है आपका ये structure जब structure आपका structure जब आपका ये बाला होता है कौन सा noun plus of plus noun ये structure जब आपका होता है तो आप first noun से पहले आप article का use कर लेते हैं कोई problem नहीं होती है चाहाँ भले ही है आपका first noun जो है वो आपका क्यों ना material noun हो यदि कहीं भी ये structure बन रहा है noun plus of plus noun ये structure आपका बन रहा है तो आप भले ही है material noun है फिर भी आप इससे पहले the article का use करेंगे देखो जैसे मैं लिख रहा हूँ एक example पने का the gold अफ नेपाल is very cheap मैंने का the gold of नेपाल is very cheap ये आपने कोई structure आप लोग देख रहे हो ये structure यहाँ क्या बना ये gold क्या है noun ये क्या है of नेपाल क्या है noun structure क्या बना noun plus of plus noun बना तो ये ये structure बनेगा noun plus of plus noun तो आप पहले noun से पहले article का use कर सकते हो इसका मतलब sentence कैसा है sentence आपका right है अभी आपने देखा था पिछले sentence में आपने gold से पहले da use किया था तो sentence आपका कैसा हो गया था wrong अब gold से पहले आप da use कर रहे हो article तो कैसा हो रहा है right इसका मतलब यहां structure बन रहा है noun plus of plus noun का तो आप material noun से पहले भी article da ka use कर सकते हैं जब ये structure नहीं बनेगा तो आप material noun से पूर आप article का use नहीं करेंगे ये बाली बात है आपकी ठीक है I hope आपको समझ में आई होगी ठीक है कि मैं क्या कहना चाहता हूँ चलिए तो आगे चलेंगे आगे बात करेंगे आपका ये जो noun का basic था वो मैंने आपको complete करवा दिया है ठीक है noun का जो basic था वो आपका complete है आप आगे class करेंगे ठीक है आगे चलेंगे ठीक है देखिए आप क्या आपको दिखाई दे रहा है आपको स्कीन पर कुछ दिखाई दे रहा है देखिए आप लोग भटा भट यहां लिखा हुआ है देखिए रूल मेंने फर्स्ट में किया है कुछ ऐसे नाउंस देखो हमारे साथ पढ़ो आप लोग कुछ ऐसे नाउंस जो अर्थ में प्लूरल होते हैं कैसे होते हैं जो अर्थ में प्लूरल होते हैं उनके साथ प्लूरल वर्ब का प्रियोग करना चाहिए ये मैं आपको एक रूल बताना चाहता हूँ, उस रूल को आप लोग ध्यान से सुनिए और सीखिए, क्या नाउन का रूल है ये पहला, कुछ ऐसे नाउन्स के बारे में हम बात करने जा रहे हैं, जो अर्थ में कैसे होते हैं, प्लूरल होते हैं, और उनके साथ प्लूरल वर् और उनके अंत में लगे हुए S को हटा कर, कभी भी उन्हें सिम्लर बनाने का प्रयास नहीं करना चाहिए, तो कुछ इस तरह के नाउनकी हम 차चा करने जा रहे हैं, जो अपने आप में plural होते हैं, कैसे होते हैं प्लूरल होते हैं उनके अंत में लगे हुए S को हटा कर कभी भी उन्हें सिंगलर बनाने का प्रियास नहीं करना चाहिए और उनके साथ जब प्लूरल होते हैं तो उनके साथ हमें प्लूरल वर्ब का यूस करना चाहिए चलिए जानते हैं ऐसे कौन कौन से नाउ इंस्टूमेंट्स जो हमारे इंस्टूमेंट्स होते हैं जो हमारे औजार हैं उनके नाम यह उनके नाम है जैसे लिखा हुआ है इसमें लिखा हुआ सीजर्स सीजर्स से आप परचित हैं सीजर्स देखो प्लूरल में है यह जैसा लिखा गया है वैसा ही लिखा ही होना कभी भी इसको singular बनाने का प्रियास नहीं करना चाहिए ठीक यह तो scissors कैची की बात होती है tongs यह आप जानते हो यह हम चेमटा के लिए यूज करते हैं किसके लिए यह हम चिमटा के लिए use करते हैं बैलोज, इसको हम फुकनी के लिए यूज करते हैं, फुकनी के लिए है न, यस, ये आपका प्लायर्स, ये शरौता के लिए यूज होता है, काई के लिए, शरौता, पिंसर्स, ये आप चिम्टी के लिए यूज करते हो, काई के लिए बेटा, चिम्टी के लिए यूज करते ह ही होना चाहिए sier zewn यह भी आपकी 87ड के लिए होता है klipu da है Kato NPI कातरू हिए न की जिसे हम चीजों को कारते हैं भी इद्र यह आपका परकाल जो होता है ना परके उसको हम लोग डिवाइडस बोलते हैं ठीग है तो ये ऐसे नाउन है जो अपने आप में प्लूरल में लिखे गए हो प्लूरल ही होने चाहिए इन्हें कभी भी इनके अंत में लगे हुए S को हटा कर इन्हें सिंगलर बनाने का प्रयास नहीं किया जाना चाहिए और देखो दिया है Names of Dresses हमारी कुछ पोशाके हैं उनके नाम दिये गए हैं जो हमेशा प्लूरल में होते हैं जैसे लिखा है Pants, Pajamas, Trousers, Swords, जांगिया बगेरा, Jeans, Socks, Moje और सूज माने जूते ये सारे ऐसे हैं ये भी हमेशा प्लूरल में ही यूज होने चाहिए इनका कभी भी S अटाकर इने सिंगलर बनाने का प्रियास नहीं करना चाहिए ठीक है ये बात तो इन सब्दों को हम सीखेंगे ये ऐसे सब्द होते हैं अपने आप में प्लूरल होते हैं इनके अंत में लगे हुए S को अटाकर इने सिंगुलर बनाने का प्रयास नहीं किया जाना चाहिए और अर्थ में plural होते हैं इसलिए इनके साथ हमेशा plural वर्व का प्रयोग किया जाता है इसलिए इनके साथ हमेशा किस तरह की वर्व हम plural वर्व यूज़ करते हैं ठीक है बिच्छा कहते हैं, क्या कहते हैं, बिच्छा कहते हैं, यह assets, assets नहीं जानते होगे, यह संपत्ती के लिए word use होता है, किसके लिए, यह संपत्ती के लिए use होता है, Surroundings जानते हो चारो ओर का Riches Yes Savings बचत के लिए आता है Riches ये आपका संपत्ती के लिए Wealth के Sense में ये आपका Wealth के Sense में यूज होता है ये आपका Savings ये बचत के लिए यूज होता है Proceeds ये आपका आमदनी के लिए ये आपका आमदनी के लिए यूज होता है वर्ड ठीक है Valuables ये कीमती सामान इसको हम लोग यूज करते हैं किस Sense में ये कीमती सामान के Sense में यूज किया जाता है ठीक है Yes, Inverse और Assis ये राख के लिए आता है Banks ये डंग के लिए आता है Tiddings ये समाचार के लिए आता है समाचार इस तरह से ये आपका belongings अपने से सम्मंदिद वस्तुएं Yes Out Scuds ये Out Scuds जो है इसका अर्थ आप बाहरी इलाका आप ऐसा यूज करेंगे बाहरी इलाका इस Sense में यूज होगा Remains जो अबसे सोते हैं अब से सोते हैं Tools जानते ही हो Means ये हमारे कमाई के साधन Credentials ये आपके जो है साच होता है जिसे आप proof बोलते हो क्या बोलते हो Proof बोलते हो ठीक है Yes और Orders आदेस हमारे रासंस जो हम लोग रासं नहीं लेते हैं वही रासं नहीं हमेशा रासंस कहा जाता है Customs इसके बारे में बताएंगे रीति रिवाजे Thanks Earnings कमाई हमारी Refreshments जो हमारा जलपान होता है Regards जो हमारा सम्मान होता है ठीक है शम्मान और Arears हमारा बकाया धनरासी Wages के बारे में बताएंगे अभी और Congratulations And All हमारा इतियास जो बारसिक ब्रतान थोता है है ना ये सभी आपके जो नाउंस आपको दिखाई दे रहे हैं ये सभी आपके plural sense में यूज़ किये जाते हैं इनके साथ हमेशा आपको plural बर भी यूज़ करना चाहिए इनके अंत में लगे हुए as को अटा कर इने नहीं लिखा जाएगा है ना नहीं तो उनका sense बदल जाएगा ठीक है येस जैसे पहला देखो example दिया गया है Where is the tongs tongs जो होता है tongs के कितने फलक होते हैं दो जिनके भी दो फलक होते हैं अक्सर उनके साथ बर्व हमेशा plural तो tongs जो होता है अपने आप में plural होता है तो इसके साथ बर्व कैसी आनी चाहिए plural आनी चाहिए इस question में बर्व कैसी लिखी है singular तो wrong हो गया इसको आप कैसे लिखेंगे where is the tongs आप इस तरह लिखेंगे where is the tongs गलत होगा तो यहाँ इसकी जगे क्या लिखे where are the tongs यह आपका right answer होगा तो यह wrong हो जाएगा the proceeds were deposited in the bank proceed means, proceeds means क्या बताया आमदनी तो आमदनी जो होता है the proceeds were कहा जा रहा the proceeds were deposited in the bank bank में क्या जमा किया जाता है आमदनी ही तो व्यक्ति जमा करता है क्या जमा करता है आमदनी जमा करता है यहाँ पे proceed ही लिखा है proceed तो यह बर्व होती है यह आगे बढ़ना होता है जबकि यहां बैंक में जो चीज जमा की जाएगी वो हमेशा आमदनी होगी तो आमदनी लिखने के लिए यहां इन्होंने प्रोसीड लिख दिया है गलत है कुश्यन यह आपका रॉंग है इसको इस तरह से लिखा जाना चाहिए यह लिखा जाना चाहिए यह आपका राइट आंसर होगा यह होगा प्रोसीड नहीं यूज करना चाहिए ठीक अच्छा अगला गुश्यन है alms यह alms means विच्छा यादान होता है alms is given to the beggars alms जो होता है अपने आप में plural होता है इसके बर्ब कैसी होनी चाहिए plural होनी चाहिए इसमें singular दी गई है कुश्यन आपका कैसा है रॉंग है आपको इस तरह से लिखना चाहिए alms are given तू दा बैगर्स यह आपका राइट अंसर होगा तो दियान रखेंगे जितने भी वर्ट्स मैंने बताए हैं यह सभी अपने आप में कैसे हैं प्लूरल हैं इनके साथ बर्ब हमेशा प्लूरल यूज करनी है इनके अंत में लगे हुए एस को हटा कर इनके कभी भी आप सिंगलर बनाने का प्रियास नहीं करेंगे ठीक है सिंगलर बनाने का प्रियास आप नहीं करेंगे चलिए देखते हैं आगे और एक कुश्यन एक और एक्जाम्बिल दिया गया है राजेस बॉट आ पैंट लिखा है यस तो ये भी आपका question कैसा है wrong है क्योंकि paint जो लिखा है paint तो होता ही नहीं है हमेशा paints होता है तो ये गलत है इन्हें है ना तो ये ऐसा लिखा जाएगा देखो rages rages what are paints तो ये भी आपका wrong होगा क्योंकि paints आप जानते हो paints जो है अपने आप में plural है जब plural है तो उससे पहले an article क्यों आएगा तो ध्यान रखो एक ऐसे चीज़ें जो pair में होती है paint जो होता उसके भी दो फलक होते हैं होते हैं जिनके दो फलक होते हैं जैसे catchy हैं आपका चस्मा है आपका trouser है जिनके भी दो फलक होते seizures है उनका जब आपको एक चीज़ की बात करनी हो तो उसमें जोड़ दिया जाता है a pair of क्या जोड़ दिया जाता है a pair of जब आपको एक से ज़्यादा चीज़ों की बात की करनी हो आप जोड़ दो वहाँ pair swap क्या जोड़ दोगे pair swap जोड़ दिया जाता है तो दियान रखना है आपको यहाँ एक की बात करनी है तो हमें इससे पहले जोड़ना है तो इसको हम लोग गलत है यह हमारा इसको हम लोग इस तरह से सही करके लिख सकते हैं राजेस बाट ए pair of pair of pants pants तो कभी लिखते नहीं है क्या लिखेंगे pants तो यह सही है राजेस बाट a pair of pants अब यदि हमें कई pants की बात करनी होती कई pair की तो हम यहाँ लिख सकते थे pairs of pants यह लिख देते है ना तो हम यह लिख देते यह हमारा सही हो जाता राजेस बाट यदि यहाँ पर आ जाता है टू यह इस तरह से राजेस बाट टू pairs of यहाँ फिर pairs नहीं पेर लिखते यह टू पेर आफ पैंट्स कितना टू पेर आफ पैंट्स लिख देते यहाँ पर एस लगा ना कंपल सरी क्योंकि यह नाउन है और यह भी नाउन ही रहेगा यह एड्यक्टिव नहीं बन पाएगा यह ठीक है टू पेर आफ पैंट्स तो टू पेर टू है तो पेर आफ पैंट्स हो जाएगा ठीक है येस अगला एक और उदारल दिया है देखो इनोंने I stole his belonging I stole his belonging तो आप जानते हो belonging नहीं होता है हमेशा belonging होता है इनोंने तो S को हटा दिया मैंने कहा था ये भाईया ऐसे होते हैं इनके अंत में लगे हुए S को इने हटाया नहीं जाता इनके अंत में लगे हुए S को हटाया नहीं जाता हमेशा belonging सी लिखा जाएगा कभी belonging नहीं लिखा जाएगा इस बात को ध्यान रखेंगे हम लोग ठीक है तो यहाँ पे आप लिखेंगे I stole I stole his belongings B E L O N G I N G S ये ये वाला हमारा right होगा इसमें S लगाना जो है वो कंपल सरी है कि मैंने उसके बोरिया विस्तर को चुरा लिया है न येस बात समझ में आई होगी आप लोगों को येस अगला देखिए Uncountable Nouns अगला रूल है Uncountable Nouns Singular होते हैं रूल उन्होंने next बनाया कि जो Uncountable Nouns होते हैं वो कैसे होते हैं Singular होते हैं उनके साथ Singular Verb का प्रयोग किया जाता है जो Uncountable Nouns होते हैं हमारे वो Singular होते हैं उनके साथ हमें कैसी Verb लगानी चाहिए Singular Verb का यूज़ करना चाहिए और Uncountable Nouns से पूर्व Article का प्रयोग नहीं किया जाता है इन्होंने कहा Uncountable Nouns हमेशा Singular होते हैं इनके साथ हमें कैसी Verb लगानी हैं तो इनके साथ हमें Singular Verb यूज़ करनी हैं और Uncountable Nouns से पूर्व कभी Article का प्रयोग नहीं किया जाता है ये बताया गया है तो देखिए कौन-कौन से uncountable noun है, जैसे advice, uncountable noun है, information, scenery, poetry, furniture, hair, luggage, stationery, jewelry, machinery, mischief, शरारत, evidence, search, equipment, यंत्र, work, car, word, paper, board, food, money, traffic, bread, cost, music, और कौन सा travel, fuel, and fruit, ये जितने भी noun मैंने लिखे हैं, सभी आपके uncountable noun हैं, कैसे noun हैं, ये सभी आपके uncountable noun हैं, और uncountable noun के साथ, हमें कैसी बर्वियूज करनी हैं, हमें singular बर्वियूज करनी हैं, ठीक है, किस तरह की बर्वियूज करनी हैं, singular बर्वियूज करनी हैं, ठीक है, चलिए फिर आज हम इतना ही रखेंगे इसके बारे में हम कल आपको बताएंगे ठीक है इसके बारे में जो यह रूस अब आ गया आपका इसके बारे में कल चर्चा करेंगे आज हम इतना ही रखेंगे आज के लिए इतना ही और आप लोग प्रतिजिन कौपी पेन लेके बैठा करो तभी आपकी पढ़ाई अच्छे से बनेगी और आपका ये सेसन जो है कंटीनिव चलता रहेगा आपकी इंगलिस हम पूरी कंप्लीट कराने वाले हैं ओके थेंक यू